हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल ghrelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको आइब्रो और पलकों के बालों को घना और काला बनाने का बहुत ही आसान सा इफेक्टिव घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से अगर आपके आइब्रो पतले हैं और आपके बाल काले और घने नहीं हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है आइब्रोज के बालों को घना करने के लिए, साथ ही बालों को काला करने के लिए। साथ ही ये पलकों को भी घना और काला बनाएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल ghrelu nuskhe asardar upay को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन यानी घंटी को जरूर क्लिक कर लें। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारी लड़कियां, महिलाएं हैं जिनके आईब्रोज घने नहीं होने के कारण उन्हें मेकअप का सहारा लेना पड़ता है, जो कि ज़्यादा देर टिकता नहीं है और देखने में भी ज़्यादा अच्छा नहीं दिखता। लेकिन मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ इसके इस्तेमाल से आपके आईब्रोज काफ़ी घने काले हो जाएंगे, आपकी आंखों की पलकें भी लंबी हो जाएंगी, जिससे आपको मेकअप का सहारा लेने की कोई जरूरत नहीं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा नारियल का तेल। आपको कोकोनट ऑयल लेना है। इस तरह से नारियल का तेल हमारे बालों को लंबा और घना बनाता है, साथ ही हमारे बालों को काला भी बनाता है। इसके इस्तेमाल से बाल काफी तेजी से बढ़ते हैं और घने होते हैं। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है बादाम का तेल। आपने जितनी मात्रा में नारियल का तेल लिया है उतनी ही मात्रा में आपको बादाम का तेल मिक्स करना है। बादाम के तेल में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है, जो बालों की ग्रोथ को तेज करता है, बालों को काला बनाता है, साथ ही घना भी बनाता है। अब इसमें मिक्स कर लेना है आपको विटामिन ई कैप्सूल। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से उपलब्ध है। आपको विटामिन ई कैप्सूल लेना है। इसमें आपको दो विटामिन ई कैप्सूल इस तरह से मिक्स करना है। विटामिन ई के इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ तेज होती है। इसका सारा ऑयल आपको इसमें निचोड़ लेना है। इसके इस्तेमाल से बाल घने होते हैं और काले भी होते हैं, उनकी ग्रोथ भी होती है। अब आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपको एक कॉटन बॉल लेना है और इसकी मदद से आपको इसे अपने आईब्रोज पर लगाना है। इस तरह से आईब्रोज पर लगाएं और बिल्कुल हल्के से इसे आपको दो से तीन मिनट तक मसाज करनी है इस तरह से। उसके बाद आप इसका इस्तेमाल अपने आईब्रोज और पलकों के बालों पर दोनों पर कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इसका इस्तेमाल आपको रात को करना है, रात भर के लिए इसे लगा के रखना है, फिर सुबह इसे धोना है। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है आईब्रोज और पलकों को घना, काला और खूबसूरत बनाने के लिए।
अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।